हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Sudha, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं लेकर आई हूँ मछली के अंडे की पकौड़ा रेसिपी। यह पकौड़ा बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये खाने में भी पकौड़ा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, मुझे तो बहुत पसंद है। तो अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। मछली के अंडे का पकौड़ा बनाने के लिए हम यहाँ पे ये मछली का अंडा ले लिए। इसे हमने अच्छी तरह से पहले वॉश कर लिए। इसके ऊपर एक झिल्ली लगी हुई रहती है, उसे हमें रिमूव करना होता है। इसे हल्के पानी से ही धोना होता है, ज़्यादा धोने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके बाद से हमें इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर हमें कूट कर मैंने यहाँ पे लहसुन डाल दी, साथ ही में हम हरी मिर्चें डाल देंगे, आपको जितना तीखा पसंद हो पकौड़े उसके अकॉर्डिंग। साथ ही में हमें इसके अंदर एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल देंगे। इसके बाद से हमें इसके अंदर हल्दी पाउडर डाल देना है और यहाँ पे हमें दो बड़े चम्मच के करीब में बेसन डाल देने हैं। ज़्यादा बेसन का इस्तेमाल ना करें, बस थोड़ा बाइंडिंग के लिए हमें इसमें बेसन डालना होता है। इसके बाद हम इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डाल देंगे और हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, बस इन सभी चीज़ों को ना हमें अच्छी तरह से फेंट देना है, मतलब एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इसमें पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, आप इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। बस आप इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फेंट दें। बहुत ही अच्छी तरह से ये पूरा मतलब ये इसका जो मैरिनेशन है ना, ये बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो जाएगा। ये देखिए, इसमें हम एकदम पानी का भी इस्तेमाल नहीं किए, अच्छी तरह से स्पून की हेल्प से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिए इस तरह से फेंटते हुए। तो ये देखिए यहाँ पे ये बहुत ही अच्छी तरह से इसका मैरिनेशन रेडी है पकौड़े का। अभी हम इसे आइए गर्मा गर्म तलते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे हम रख देंगे एक पैन। पैन हम रख दिए। पैन में हमें कुकिंग ऑयल डाल देना है जिसमें पकौड़े तलेंगे। तेल को हमें गर्म होने देना है। तो तेल यहाँ पे गर्म हो गया है। यहाँ पे आप तेल को गर्म कर दें, उसके बाद से गैस के फ्लेम को लो कर दें। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल का इस्तेमाल किया है पकौड़े तलने के लिए। आप कोई भी, आप जो भी कुकिंग ऑयल अपने घर पे यूज़ करते हैं आप उसका इस्तेमाल कर लें। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे जैसे हम नॉर्मली पकौड़े वगैरह तलते हैं ना, वैसे ही हम इन्हें डाल देंगे। डालने के बाद से ये कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप गैस के फ्लेम को मीडियम या फिर लो ही रखें, लो फ्लेम पे ही इसे दोनों साइड से पलटते हुए इन्हें पका लेंगे। हमें पकौड़ों को तल लेना है जैसे बाकी सभी पकौड़े तलते हैं। ये जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है दोनों साइड से, तब तक हमें इन पकौड़ों को अच्छी तरह से तल लेना है। तो पहले तो हम इसे दोनों साइड से पलट लेते हैं। पलटने के बाद से इन्हें अच्छी तरह से क्रिस्पी करके हम इसे इन पकौड़ों को तल लेंगे। ये देखिए इसका कलर जो है पकौड़े का बहुत ही अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। अब इसे दोनों साइड से पलटते हुए ये देखिए यहाँ पे हम इधर से भी पलट लेंगे। बस अभी यहाँ पे जो पकौड़े हैं ना बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे तल के रेडी हो गए हैं। ये पकौड़े तलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही झटपट तल जाता है। अब इन्हें एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं, तो हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया। आप इसी तरह से करके बाकी सभी पकौड़ों को तल लें। तो ये हमारा मछली का पकौड़ा जो है ना, ये बन के तैयार है। आप इसे केचप के साथ खाएं या फिर आप ऐसे ही खाएं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.